सो हे गाइस बहुत ही ज़्यादा सैड न्यूज़ आ रही है क्योंकि Conor McGregor को शायद अपनी लॉस जो उनकी पिछली दो फाइट उन्होंने हारी, वो शायद रास नहीं आ रही और इसलिए वो धमकी दी उन्होंने Dustin पॉरियर को। शायद ये थोड़ा सा समझना मुश्किल है कि कहा क्या है। जो डस्ट Conor McGregor ने एक ट्वीट जो है डिलीट किया है, वो ट्वीट है ये वाला, जिसमें उन्होंने लिखा है गोनेज़ो और साथ में उनकी बेटी का फ़ोटो डाला है। गोनेज़ो का मतलब होता है फिनिश्ड, यानी कि गॉन, गया। अब कुछ लोग इस बारे में ये कह रहे हैं कि ये जस्ट स्लैंग है, नेक्स्ट फाइट को प्रमोट किया जा रहा है, लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि ये धमकी है। तो शायद ये धमकी ही, धमकी तो नहीं, ए, लोगों को मारना कोई आम बात नहीं है अगर आप सेलिब्रिटी हो तो। ये जस्ट एक स्लैंग है I think. But Conor McGregor is now bad guy, क्योंकि जब वो फाइट हारे थे और जब वो जब interview चल रहा था Dustin पॉरियर का, तो उस टाइम पे वो चिल्ला रहे थे कि you are dead in sleep, यानी कि वो मार देंगे तुमको जब तुम सो सोए हो होंगे तब वो मार देगा तुमको, गोली से उड़ा देगा, लाइक that. और पिछले कल कॉनर ने एक और ट्वीट किया था कि मैं माफ़ी मांगता हूँ Dustin पॉरियर से, Dustin पॉरियर की वाइफ से, और वो उन्होंने डिलीट कर दिया। और अभी उन्होंने एक और फ़ोटो अपलोड किया जिसमें उन्होंने लिखा था गोनेज़ो यानी कि गया, और वो भी डिलीट कर दिया। तो कुछ लोग कह रहे हैं कि ये नेक्स्ट फाइट प्रमोट कर रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि कॉनर बड़े दुखी हैं। तो कॉनर, मुझे नहीं पता क्या हुआ कॉनर को, but I think I think he is finished. और जो खबीब के बारे में मैंने मैंने वीडियो डाली थी उसमें उन्होंने कहा था कि वो घमंडी हो चुका है, वो एक फेक कॉनर है, वो कोई रियल कॉनर नहीं था, बिल्कुल फेक कॉनर था। मैं कॉनर का फ़ैन हूँ, लेकिन this is discuss.